आज हम सूजी का एकदम टेस्टी dhokla बनाएंगे। सूजी का ढोकला आप लोग बनाते ही होंगे, लेकिन इस तरह से अगर आप dhokla बनाओगे ना तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगा।
Hey guys, welcome to Rinkal's kitchen.
Dhokla बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका बैटर रेडी करेंगे। तो मैंने ना यहाँ पे एक कप सूजी ली है। ये मैंने बारीक वाली सूजी नहीं ली है, हमें जो दानेदार सूजी आती है वही लेनी है। इसके अंदर ना हम खट्टी छाछ ऐड करेंगे। यहाँ पे हमें छाछ खट्टी ही यूज़ करनी है क्योंकि हम ये इंस्टेंट dhokla बना रहे हैं और dhokla का टेस्ट तो खट्टा होगा तो ही अच्छा लगेगा। तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके छाछ ऐड करते जाएंगे और इसका थोड़ा सा गाढ़ा बैटर रेडी करेंगे। तो एक कप सूजी के लिए ना मैंने यहाँ पे एक ग्लास भर के छाछ ऐड करी है। और ये देखिए हमारा सूजी का बैटर रेडी हो गया है। तो हम इसे ना ढक के 10 मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाएगी। थोड़ी देर के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए सूजी अच्छे से फूल चुकी है और बैटर हमारा ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो इस टाइम पे ना हम इसमें थोड़ी सी छाछ और ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे वन फोर्थ ग्लास जितनी एक्स्ट्रा छाछ ऐड करी है। आप चाहो तो छाछ की जगह खट्टा दही भी यूज़ कर सकते हो। और ये देखिए हमारा बैटर तैयार है। तो इसके अंदर ना हम एक टीस्पून लहसुन के पेस्ट मिला लेंगे। गार्लिक फ्लेवर वाले सूजी के ढोकले का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा, तो आप ये ज़रूर ऐड करना। और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी मिला लेंगे। और मैं इसमें एक टीस्पून इनो डाल रही हूँ। इनो डालने के बाद इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए हमारा बैटर एकदम अच्छे से फूल गया है। मैंने स्टीमर को भी गैस पे गर्म करने के लिए रख दिया है। और अब हम dhokla बनाने की जो प्लेट है ना उसको ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि dhokla नीचे चिपकेगा नहीं। और तुरंत ही इसके अंदर हम सूजी वाला बैटर डाल देंगे। दोनों प्लेट में हम थोड़ा-थोड़ा बैटर डाल देंगे और फिर बैटर के ऊपर थोड़ा-थोड़ा रेड चिली पाउडर स्प्रिंकल कर लेंगे, जिससे dhokla का लुक भी अच्छा आएगा और खाने में भी थोड़ा सा तीखा लगेगा। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो इसे स्किप कर सकते हो। और अब दोनों प्लेट को ना हम स्टीमर के अंदर रख देंगे और इसे ढककर हम 15 से 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे स्टीम होने देंगे। बीच-बीच में हमें इसे चेक करते रहना है। इस तरह से चाकू लगा के हमें चेक करना है। ये देखिए चाकू एकदम क्लीन बाहर आ रहा है, मतलब हमारा ढो-, dhokla एकदम अच्छे से स्टीम हो गया है। तो दोनों प्लेट को ना हम स्टीमर से बाहर निकाल लेंगे और तुरंत ही इसके ऊपर ना हम हरा धनिया स्प्रिंकल कर लेंगे। हरा धनिया से dhokla का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और इसके बाद हम dhokla को बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। तो देखिए हमारा एकदम टेस्टी dhokla तो बनके तैयार है। तो अब हमें इसका तड़का रेडी करना है। तो एक पैन में ना हम तीन टेबलस्पून ऑयल गरम करेंगे। ऑयल गरम होते ही इसमें राई डालेंगे और ये वन फोर्थ टी स्पून हींग डालेंगे और बहुत सारा करी पत्ता डालेंगे। और ये मैंने चार से पाँच हरी मिर्च को छोटे पीसेस में कट कर लिया है, वो डालेंगे। हरी मिर्च डाल के हमें तुरंत ही गैस को ऑफ कर देना है क्योंकि हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है। गैस ऑफ करके तड़के को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और उसके बाद तुरंत ही तड़के को हम dhokla के ऊपर डाल देंगे। तो ढोकले की दोनों प्लेट्स में थोड़ा-थोड़ा तड़का डाल देंगे। तो ये देखिए हमारा Lasooni Sooji Dhokla बनके तैयार है। अब हम इसके साथ खाई जाने वाली लहसुन की एकदम टेस्टी चटनी रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस लहसुन की कली ली है, इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे। अब हम इसके अंदर दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे और एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और इसे ना थोड़ा सा इस तरह से शेक करके मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमें इसे पीस लेना है। ड्राई चटनी पीसने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे और इसे फिर से पीस लेना है। और ये देखिए हमारी एकदम परफेक्ट गार्लिक चटनी बनके तैयार है। तो चलिए इसका भी हम तड़का लगा लेंगे। तो एक पैन में ना हम एक टेबलस्पून तेल गरम करेंगे और तेल गरम होते ही इसमें हम सारी चटनी डाल देंगे और चटनी को बस हमें तीन से चार मिनट तक पका लेना है। और ये देखिए हमारी लहसुन की चटनी भी बनके रेडी है। तो इसे ना हम गर्मा गर्म dhokla के साथ सर्व करेंगे। और आप लोग देख सकते हैं कि हमारा dhokla एकदम स्पॉन्जी और एकदम सॉफ्ट बना है। तो दोस्तों इस रेसिपी से एक बार dhokla बना के ज़रूर ट्राई करना, आपको ये ढोकले का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। सुबह के गर्मा गर्म नाश्ते के लिए एकदम टेस्टी dhokla की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।
अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching.